Akhilesh Yadav के मुख्यमंत्री बनते ही समाजवादी पार्टी कैसे खत्म होने लगी, ये बहुत लोगों के मन में सवाल है। आज हम इसी पर चर्चा करने वाले हैं। दरअसल आपको बता दें कि Akhilesh Yadav 2012 में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने थे, जिसके बाद अच्छी खासी समाजवादी पार्टी की जीत हुई थी। एक कम उम्र में एक युवा उत्तर प्रदेश का सीएम बना था, लेकिन जिस तरीके से उत्तर प्रदेश के सीएम Akhilesh Yadav बने, उसके 36 घंटे बाद ही राज्य में ऐसा कुछ हुआ जो वाकई चौंकाने वाला था। तो उनके ही सपा के यानी कि जो नेता लोग थे, काफी ज्यादा गुंडागर्दी करने लगे, पूरे प्रदेश में जिले को जलाने लगे। ऐसे मामले सामने आए जो रेप के थे, इवन पत्रकारों के साथ भी गुंडागर्दी के थे, और इस तरीके के माहौल ने काफी ज्यादा समाजवादी पार्टी पर सवाल खड़े किए। लेकिन इसको लेकर अखिलेश यादव ने साफ तौर पर कह दिया था कि मुझे अभी कुछ पता ही नहीं है, क्योंकि अभी तो वो सत्ता पर आए थे। ये थी अखिलेश यादव की सरकार। 2012 में जब वो सत्ता पे आई, लगातार क्राइम रेट इतने ज्यादा बढ़ गए कि आखिरकार कैसे उम्मीद की जाए कि सत्ता में दोबारा से Akhilesh Yadav ही आए, जहां पर उन्होंने बड़े-बड़े वादे किए थे, बिजली के वादे, जहां पर उन्होंने कहा था कि मैं शिक्षा पर काम करूंगा, जहां पर ये कहा था कि क्राइम रेट खत्म होंगे। लेकिन जिस तरीके से Akhilesh Yadav आए तो मुजफ्फरनगर के दंगे, जहां पर कई सारे ऐसे मामले थे कि कहीं ना कहीं लोगों को खुद ही मिल गया। राम मंदिर में जिस तरीके से मारा गया था साधुओं को, वहां के लोगों को, वो भी एक मुद्दा बन गया। अब Akhilesh Yadav दोबारा से सत्ता में आए तो जनता ऐसा मौका दोबारा तो देगी नहीं, क्योंकि गलती एक बार होती है, बार बार नहीं। अखिलेश यादव के परिवार में ही यानी कि mulayam singh yadav और चाचा शिवपाल के साथ भी कई ऐसे मामले सामने आने लगे कि जहां पर परिवार के साथ ही नहीं बनती। तो सोचिए, कहीं ना कहीं जनता के दिमाग में ये भी आया कि जिस नेता की, जिस मुख्यमंत्री की अपने परिवार, अपने पिता के साथ, अपने चाचा के साथ नहीं बन रही, तो उसकी आम जनता के साथ क्या बनेगी। उत्तर प्रदेश की आम जनता कहीं ना कहीं इसको लेकर भी खासा नाराज होती हुई दिखाई दे रही थी। अब जिस तरीके से पूरा मामला सामने आया, Akhilesh Yadav का दोबारा से सत्ता में आना थोड़ा सा नामुमकिन हो गया था। अब जहां पर mulayam singh yadav बहुत ज्यादा सपने देख रहे थे देश के प्रधानमंत्री बनने का, तो mulayam singh yadav ने Akhilesh Yadav को कहीं ना कहीं अलर्ट कर दिया था कि आप ये मत करिए क्योंकि मुझे प्रधानमंत्री बनना है देश का, और इस तरीके से कहीं ना कहीं पार्टी की छवि खराब हो रही है। mulayam singh yadav का ये सपना भी टूटता हुआ दिखाई दिया, क्योंकि गुजरात के व्यक्ति ने आकर पूरी तरीके से अपना सब कुछ कर लिया, यानी कि हम बात कर रहे हैं देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की। वो आए और वो देश के प्रधानमंत्री बन गए। मुलायम सिंह का सपना भी यहीं पर खत्म हो गया। अब जिस तरीके से Akhilesh Yadav की दोबारा से बात करें तो ज-, लगातार जब क्राइम रेट बढ़ रहे थे, सब कुछ, सब कुछ सबूत भी मिल रहे थे, लेकिन हर उसमें मामले में Akhilesh Yadav ने चुप्पी साध रखी थी। हर मामले में जिस तरीके से गुंडागर्दी की बात की जाए, चाहे किसी भी क्राइम रेट की, चाहे रेप के मामलों की बात की जाए, चाहे पत्रकारों के साथ गुंडागर्दी और पत्रकारों को मारने की बात की जाए, तो वहां पर Akhilesh Yadav ने हर तरीके से अपनी इमेज को क्लीन रखने की कोशिश की और ऐसा दिखाया कि उनको तो कुछ पता ही नहीं था। विपक्ष पार्टी ने भी निशाना साधा कि आप फिर सत्ता में कर क्या रहे हैं जब आपको कुछ पता ही नहीं है तो।
इसके बाद धीरे धीरे मामला बढ़ता चला गया और उसके बाद अखिलेश यादव कहीं ना कहीं दोबारा से सत्ता में आए, ये थोड़ा सा नामुमकिन हो गया। उत्तर प्रदेश में जब दो बार से सत्ता में योगी आदित्यनाथ ने वापसी की तो समाजवादी पार्टी खत्म होती हुई दिखाई दी, अखिलेश यादव का भी सपना टूटता हुआ दिखाई दिया। लेकिन ऐसा उम्मीद लगाई जा रही है कि क्या पता वो अगले विधानसभा चुनाव में मुख्यमंत्री बन पाए। लेकिन अखिलेश यादव की बात की जाए तो जिस तरीके से उन्होंने जो भी काम किए, हालांकि उन्होंने लखनऊ में मेट्रो बनवाई, बहुत ज़्यादा एक्सप्रेसवे बनवाए, तो कहीं ना कहीं इन बातों पर भी बात करते थे कि मैंने ये काम करवाए हैं, लेकिन हमेशा जनता को उनके पार्टियों के अपराध ज़्यादा याद रहते हैं। और जिस तरीके से दंगे की बात की जाए, चाहे बार बार अपराधों की बात की जाए, आम जनता को, उत्तर प्रदेश की नागरिकों को वो चीज़ें ज़्यादा याद रही, चाहे उन्होंने बड़े बड़े वादे भी क्यों ना किए हों चुनावों में। लेकिन अब अखिलेश यादव का सफ़र यहीं ख़त्म होता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि उन्होंने समाजवादी पार्टी की थोड़ी सी थोड़ी सी क्यों कहें, बहुत ज़्यादा छवि खराब कर दी है। तो क्या लगता है कि जो अब आने वाले विधानसभा चुनाव होंगे, क्या उसमें अखिलेश यादव दोबारा से सत्ता में आएंगे? तो अपनी राय ज़रूर साझा करिएगा और भी अपडेट्स के लिए बने रहें outhum news के साथ। धन्यवाद।